आज हम पूरा का पूरा एक स्ट्रेजी बनाएंगे कि हमें कैसे कैसे पढ़ना है और कैसे करना होगा क्योंकि पहले ही जैसे मैंने बताया भी है कई बच्चों को के हमारा जो है स्लेवर्स कॉर्परेट अकाउंट का को जो हमने एफए करा फानीशल अकाउंट से ज्यादा होत कौन सी बुक जितने भी डाउट से आज सारी चीज़े देख लेंगे सर कॉर्परेट अकाउंट बेसिकली आज हमारा एक इंट्रोडेक्शन है तो कॉर्परेट अकाउंट में हमारा स्लेवर्स कैसे डिजाइन है वो मैं बता दूँगा हाँ इसमें कुछ बच्चे कुछ एक स्टूडेंट जो है पुराने जिनका यार रह गया था तो इसमें बहुत बच्चे यार वाले ह आए अन्ब है उप हो और बीच में बता दूँगा कि सीव सीज में क्या बदलाव था मैं नए को C Cシ की बात करूँगा जादा लिए अब कुछ चीजे नहीं नहीं रही कि कॉलेज में कैसे पेपर दिया जाए नहीं दिया जाए इसलिए सेमिस्टर वन का देखो ओनर्स वालों का पेपर तो टफ आये था लेकिन प्रोग्राम वालों का पेपर और एफए का इजी था इतना मुश्किल नहीं था और कोई भी किताब उठालो हमेशा पांच यूनिट में डिवाइड़ होता है जैसे कि यूनिट नमबर वन मैं भी पांच यूनिट के हिसाब से ही समझा दूँआ एक है हमारा यूनिट नमबर टू यूनिट नमबर फूर्व और लास्ट यूनिट नमबर फाईव पांच यूनिट है किस यूनिट में क्या चप्टर आईएंगे किस चप्टर को कैसे पढ़ना है प्राक्टिकल आएगा थियूरिटिकल आएगा ये सारी बाते इसके अंदर हम देख लेगे ठीक है अब बहुत सारे student का सबसे पहले कुछ बच्चे होते हैं जो कि self पढ़ भी रहे हैं या YouTube पे वीडियो पुरानी पढ़ी है वो देख भी लेते हैं तो मैं उन सभी बच्चों को यह कहना चाहूंगा कि syllabus हर साल corporate account का update हो जाता है change हो जाता है कुछ ना कुछ और जो YouTube पे वीडियो पढ़ी है वो काफी पुरानी वीडियो है या फिर आप Google भी करते हो तो कई बार आपको पुराने answers निकलते हैं तो उसके उपर believe ना करें जो latest है उसके उपर हमेशा आपको लेके चलना है books आपको corporate account का कौन सा लेना है that is अभी आप जो पहले semester one में थे college के अंदर दो ही book ज्यादा popular है एक जे आर मोंगा अभी market में नहीं आया होगा and second one is आपका बी के गोयल भूशन कुमार गोयल ठीक है ये दो book है मैं आपको जे आर मोंगा से पूरी की पूरी तैयारी करवाऊंगा तो आपके college में ज्यादा तर college में जे आर मोंगा प्रफेर किया जाता है तो आप सभी बच्चे भी जे आर मोंगा ले 2024 का एडिशन ले पुराने वाला एडिशन बिल्कुल भी ना ले नहीं तो दिक्कत हो जाएगी सर समेश्टर वन का पेपर वीकॉम ओनर्स का तूलसियान के बुक से आया था मैंने टेक्समेन पब्लिसर से पढ़ा था ठीक है बच्चे कहां लिकिन मैं आप सबसे पहले आपको एक शुदा होगा मैंने बुक रेफर किया यह टेक्स्ट बुक वैसे एक जैसे बच्चे कह रहे तो एक पी सी तूलसियान भी है ठीक है तीन बुक है मैं आप सब ही बच्चों को बताना चाहूंगा टेक्स्ट बुक जितने भी हैं वो सिर्फ practice purpose के लिए हैं ठीक है अगर आप practice बहुत अच्छे से करते हो concept wise करते हो तभी corporate account का paper कर पाओगे अगर आपने concept wise नहीं सिर्फ ये questions है इसका answer इस तरीके से हो जाएगा इसका answer तो नहीं कर पाओगे corporate का paper पर क्योंकि जो सबसे lengthy paper होता है पूरे आपके entire graduation की बात कर रहा हूं उसके अंदर आपका corporate account ही होता है जो सबसे lengthy रहता है है एक पल को अब देखो तो अब और का paper tough आया था pattern भी थोड़ा चेंज किया चाहे एस वेल का चाहे regular का लेकिन आपको उसी के हिसाब से preparation करके जाना पड़ेगा जो चीजे है वह proper तरीके से आपको देखके जाना होगा अब हम unit 1 की बात करें तो unit 1 में पहला चेप्टर है हमारा देट इस शेयर क्यापिटल सरी एक यह चेप्टर है जो कि आपके ट्वेल्थ क्लास में था लेकिन आपने ग्यारवी क्लास में final account भी पढ़ा और semester 1 में भी आपने final account पढ़ा तो दोनो final account में फरक यह था सब कुछ सेम था बस कुछ advance entry हमें देखने को मिला सेम ऐसे ट्वेल्थ क्लास में जो आपने शेयर क्यापिटल यानि शेयर फोर फीचर री इसू पढ़ा है सब कुछ सेम रहेगा बस थोड़े से advance उसके अंदर publication वाले questions बना के देंगे जो कि आपको सीखना होगा जिस बच्चे का share capital बहुत strong है 12th class में वो बच्चा पूरा corporate account को अच्छे से समझ पाएगा क्योंकि देखा जाए तो basic यही है जिस student का नहीं है उसके लिए मैं अलग से recorded 12th के simple simple से questions folder में बना के डाल दूँगा और उसको उसके हिसाब से आप पहले देख लेना और साथ के साथ लेके चलना ताकि आपको जल्दी समझ में आए दूसरा chapter हमारा इसके अंदर आता है that is bonus share हाँ किताब में आपके उपर नीचे हो सकता है chapter तीसरा आता है right issue चौथा आता है underwriter पांचवा आता है isop चौथा आता है redemption of preference share capital साथ आता है issue of debenture यह हमारा देखो unit one है और मेरा मानना इससे आधे में तो आपका fa खतम हो गया था इससे आधे chapter में तो हमारा fa निपट गया था पूरा का पूरा अब यहाँ पे 8 chapter डले हैं किसमे और यह आपका पूछा जाएगा 15 नमर का तो मैं इसलिए लेंदी कह रहा हूँ क्योंकि सारे बड़े chapter share capital मुझे ज्यादा बताने की जूरत नहीं है क्योंकि 12th class में भी जिसने पढ़ा हो उसमें भी लगवाग एक महिना लग गया था इतने सारे entry तो अब हमें क्या करना होगा थोड़ा सा क्योंकि आप 12 अभी रिसेंटली पढ़के आयों तो जल्दी जल्दी आप उसको revise करके रखोगे ताकि मैं थोड़ा speed भी लेके चलूँ इसको तो बात बन जाए हाँ इन चेप्टरों में मैं speed नहीं भगा सकता क्योंकि यह आपने पहली बार सुना है सिर्फ यह चेप्टर आपका 12 वाला है bonus issue पहली बार करेंगे right issue पहली बार करेंगे underwriter पहली बार करेंग बाकि redemption of debenture slivers से कट गया था आपके तो यह सारा का सारा scenario रहेगा तो इस चेप्टर को थोड़ा सा फास्ट या जैसे भी हम अभी discuss कर लेंगे unit number जो आता है ना आपका that is आता है आपका आठ के बाद nine number डाल रहा हूँ ठीक है final account यानि सर final account फिर आ गया लेकिन यह जो final account है that is company का पहले जो आपने final account पढ़ा था वो किसका था सर वो sole proprietor का था समझ रहे बाद यह किसका है company का 10 10 देखा जाए तो कौनसा है सर cash flow statement यह भी 12th class में पढ़ा था तो वो तो रहेगा ही रहेगा उससे थोड़ा सा advance रहेगा 11 ratio रेशो आपका 12th class में जितना पढ़ा था फिर अगेन इसमें advance पार्ट जुड़ जाएगा 13 AS 17 segmentation reporting के नाम से chapter है AS 17 तो unit number जो आपका 3 है वो यह रहता है unit total unit number 3 यह 15 marks का है 20 का भी मैं clear कर दूँगा यह रहेगा आपका ठीक है जिसमें से सबसे बड़ा chapter final account है उसमें time जाएगा करने में क्योंकि पहले आपने जब final account के format note किये थे तो उसमें 2-3 दिन की classes लग जाती थी पहले हम final account के अंदर के format फिर उसके notes to accounts 22-23 note करते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमें याद करना है आपको उसके उपर practical questions भी होंगे और adjustment भी होंगे वो सारे notes में आपको implement करके भी बनाने पड़ेंगे तो जैसे जैसे होगा वह हम देखते जाएंगे unit number 3 जिसका है हमारा 9 10 11 इसके अंदर एक और है एस that is EPS is 20 मैं एक बार देख लेता हूँ यह किसमे है एक बार मैं चेक कर लेता हूँ एक बार नीचे नहीं वाला टैनियर आ गया होगा ठीक है एक बैग में रखा होगा एक कुछ यहर पर ठीक है उसमें बोलना कॉर्परेट का टैनियर दे तो जहां में बैठता हूँ ना अभी मैं आपको टैनियर भी दिखा दूँगा कि कैसे रहेगा इसके वाद कि 15 वेल्यू कि एड़िट 16 कि वेल्यूवेशन ओफ कि शेयर एंड कि गुडविल कि आई थिंग 17 यहां पर एस 20 है यह अभी बता देते हैं किसी यूनिट के अंदर आए कि हाँ एपिएस अर्निंग पर शेयर कि यहां वाले सेग्मेंट पर हैं यहां वो बता देते हैं इसमें से एक यूनिट पंदरा का है और एक यूनिट बीस का है ऐसे चल रहा है जैसे हमारे अपने देखा होगा एफ में भी जो यूनिट नमबर थ्री था उसके ज़्यादा कुछ नस पूछे जाते थे मैं बताता जाओं जो यूनिट नमबर थ्री मैंने यहां लिखा है क्या-क्या सीवी सीएस वाले इस लेबस में क्या-क्या नहीं होगा और क्या रहे गया मैं क्रॉस लास्ट में एक पर कर दूँआ ठीक है ना बस एक दो चप्टर का हेर फिर हुआ है ज्यादा नहीं इसके बाद और भी चप्टर लिख लेते हैं तेट इस आपका री कंस्ट्रक्शन कि एमल के मेंशन कि यह हमारा फॉर्थ है इदर ठीक है यह वारा फॉर्थ है थोड़ा साइज रिडियूज कर देते हैं कि मिल गया है अरे यह नहीं लाना था चलो कॉर्परेट अगाउंट कि पुराने वाला है एक बन चुकी है मैं प्रॉपर बता दूना उपर नीचे हूँ अगर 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 बन चार्ट अगर प्रॉपर अगर चार्च जिसकी बैक है वो भी ओके नहीं रसी भी साल है सर मेरे कॉलेज में टीचर्स ने यूनिट वन खतम भी कराती अब देखो कॉलेज में टीचर्स ने यूनिट वन खतम करा दिया पेपर तो अभी खतम हुए इतनी जल्दी कैसे खतम हो गया कि नहीं तो हाँ देखो कॉलेज के अंदर तो देखो जल्दी-जल्दी खतम कराते हैं हुए इस चल जाएगा लेकिन मैं कहूंगा कि आप सभी को 24 का ही लेने के लिए कि अब रुप जाओ तो उस पर हंडिट पर्सान सबसे पहले लिख देना रिफंड पॉलेशी पहले एक बार वीडियो बन जाए मैं बता दूं कि कैसे वह पीछे पढ़ने से कुछ नहीं होता वह एक बार मैं यूटूब पर जाके और एक वीडियो बनाकर डालूंगा उसमें तब कर देना कलपा प्लिस कोस्ट की बच्चे वह की फोटो माग लिए अभी आई नहीं है अभी आईगी ना जिनकी फोट्राइम में डलवाद हूं चीक है वो डलवाद हूं तो हां जी स्टूडेंट देखे टैनियर बंब यह से तो मार्केट में आ चुका जो लास्ट यह का पिपर था तो दोनों ट पैनियर के साइज से भी अंदाजा लगा सकते हो जिसमें चैप्टर जादा है कि नहीं जा सकता है तो इसके अंदर अगर मैं यूनिट वाइस आपको बता दूँ क्यूंकि मैंने वेटेस देखने के लिए बोलत देखा था कि किसमें क्या है तो आपका एस चौदा इपिएस इसमें है एस अठारा है छिक है इसमें ध्यान से देखो तो सत्रा नहीं है यही थोड़ा कन्फीजन था किस यूनिट नहीं है तो यह 17 हमारे स्लेवर्स का पार्ट लेकिन इसमें नहीं है यहां एस अठारा है ठीक है अगे चलते हैं सर यह हमारे दो अलग-अलग चेप्टर है और इसमें आ जाएगा CSR चेप्टर का नाम है आपका corporate social responsibility के नाम से चेप्टर होता है यह आ जाएगा इसके बाद इसके अंदर आ जाएगा हमारा इसके अंदर बॉटम आ जाएगा तो मतलब सारे का सारे जो है त्योरी कर त्योरिटिकल स्पेस नहीं है मैं वैसे ही बता देता हूं आपको रीड करके जो कॉंसेप्ट यह एक ही चेप्टर है हाला कि लेकिन छोटे-छोटे से पॉइंट आ जाते है इसमें से इसका नाम वै इसके अंदर टॉपिक्स आ जाते हैं अपके सपास यह है अब कुछ बच्चे पुराने कोर्स वाले भी हैं तो मैं उनको बता दूँ क्या-क्या पुराने कोर्स वाले के स्लेवस में नहीं है तो पुराने कोर्स वाले बच्चों के स्लेवस में मैं अलग से बोल रहा हूं ध्यान दीजेगा पुराने कोर्स यानि CBCS वाले उसका यूनिट 3 नहीं है ठीक है उसमें रेशो नहीं है एस 18 नहीं है और एस 20 भी नह तो यहां पर फाइनिशल स्टेटमेंट के नाम से एक यूनिट एड़ हो जाता है उनके बुक में जो कि आता है जो क्रॉस लगा दी और जो वाइट मार्कर से है वो सिर्फ पुराने स्लेवस में और जो एनिपी वाले हैं उनको तो मैंने लिखा ही यह पूरा यह नए स्लेवस में तो चैप्टर देखो टूटल लगबग लगबग 181920 के आसपास के चैप्टर बन जाते हैं उसको और भी हम ब्रेक करें तो 23 के आसपास बन जाते हैं ठीक है अब हम बात करते हैं सर किस चैप्टर का क्या duration होगा हमें कैसे पढ़ना चाहिए स्टार्टिंग से मैं आपको हर तरही के बच्चे हो सकते हैं एक वो स्टूडेंट भी होगा जो कि बोलेगा कि सर हमें तो starting से ही पढ़ना है और एक वो स्टूडेंट भी हो गाula सर आप recording दे तो हम पहले से घतम करके फिर revision करेंगे तो मैं कुछ एक चैप्टर जितने भी हैं मैं पहले से recorded upload कर दूँगा लेकिन इस बात का ध्यान रखना है अगर मैंने recorded upload किया है तो कोई बच्चा मान लेते हैं के value edit questions करने लग गया अब मैं करवा रहा हूं right issue तो वो बच्चा doubt लेके आएगा सर मैंने तो value edit कर लिया है उसके doubt दीजिए तो doubt value edit वाले आपको संभाल के लिख के रखने है जब हम इस इसके doubts के लिए थोड़ा सा wait करना पड़ सकता है हम class में doubt का क्या रखेंगे जैसे chapter चलता जा रहा है इसके doubt साथ के साथ हम लेते जाएंगे साथ के साथ continue में लेते जाएंगे पढ़ने के लिए मैं कह रहा हूं कि book तो ही है और book के साथ again वही बात है कि book के साथ आपको 10 year ठीक है ना last year का paper थोड़ा सा last year मुश्किल आया था और last year का असान आया सारे questions paper आपको मिल जाएंगे और एक ही 10 year आता है market के अंदर that is सिवदास का 10 year और वो सारा market में आपको available हो जाएगा सिवदास का अभी एक दो दिन में आपको हो जाएगा सिवदास का जिन जो बच्चे नहीं ले पाते या दूर रहते हैं especially NEP CBCS का तो अभी मिल जाएगा पुराने वाला मिलेगा तो वो अभी कुछ दिनों में हमारे application में एक update आने वाला है उस update में बच्चा चाहे तो book को यहीं से order करके और जो भी charges पे करके वो अपने घर पे courier deliver करा सकता है NCR में within a one day deliver हो ज issue of shares, forfeiture of shares, reissue of shares, other than cash, यह सारी चीज़े सीखेंगे जो कि आप पहले से जानते हो bonus issue में जब company अपने shares को free में existing shareholder को दे देती है तो उसकी accounting entry क्या होगी यानि ये भी journal, ये भी journal, right issue में आपको एक right issue दिया जाता है कि आप पहले company के shares को खरीदी है उसके बाद ये भी journal है underwriter है, ये journal भी और एक table बनाके format करना पड़ता, underwriter मतलब जो हमारे shares को बिकवाने की responsibility लेता है तो उसकी accounting कैसे करेंगे, वो देखेंगे इस आप मतलब हम employee को उसके employment कितने दिनों तक हमारे business के अंदर जुड़ा रहेगा उसके बाद छोड़ता है, तो उसको हम एक shares देते हैं, उस shares की entry कैसे होगी, वो देखेंगे preference year में, जब preference year issue होता है, यब preference year redemption होता है, तो उसकी journal entry कैसे होगा वो देखेंगे issue of dementia आपने 12th class में देखा हुआ है, और redemption इसी का advance है हमारा किस तरीके से तो आप total में देखो, तो पूरा का पूरा जो चप्टर नजर आएगा, सारा का सारा किस format में है आपका journal entry, यहाँ पे laser बगएरा बनने के बहुत nominal से chances हैं sir, theory कितना आएगा? theory हर में से कहीं न कहीं पांच नंबर का निकाल के देदेंगे और वो पूरा का पूरा as a practical base पे रहेगा क्योंकि यहाँ पे majorly एक unit पूरा अलग ही कर दिया theory का, तो मान के चलो इस में से theory तो पूछा ही पूछा जाएगा बागे बीच में से भी कुछ एक कुछ point रहेंगे sir, final account पूरा आपका final account जो statement schedule 3 वाला था, वही बनेगा इसके बाद cfs जो आपने 12th class में सीखा हुआ है वही रहेगा, ratio जो 12th standard में सीखा हुआ है, वही है as 18 आपके लिए new है, यह पूरा theoretical है, यह वाला पूरा आपका part theoretical रहेगा as 20 पूरा का पूरा practical है और यह आपका shares को market price कैसे decide होता है shares का क्या चीजे कैसे dilute वगरा करते हैं, वो देखेंगे है unit number 3, यह भी पूरा का पूरा हमारा value edit, यह हमारा एक statement based है statement बना के solve करेंगे, valuation of goodwill आपने 12th class में पढ़ा होगा जैसे कि आपका 2 method, 3 method, super profit method, capitalization method, average profit वो भी रहेगा लेकिन यहां स्रिफ valuation, goodwill की बात नहीं होगी, valuation, shares भी यहां पे लिया जाएगा तो shares का तो हम first time देखेंगे reconstruction, practical भी होगा, मतलब journal based भी होगा और इसके साथ साथ इसके अंदर laser भी बनाए जाएगे एक laser entry बनेगा, और साथ के साथ balance sheet भी बनेगा amalgamation आपका journal भी रहेगा और साथ के साथ balance sheet भी रहेगा हाँ, एक बात मैं बीच में miss कर गया कि जितने भी journal entry होगे, इन सभी के साथ balance sheet बनाने को आएगा पेपर में, ऐसा नहीं है, journal entry बनाना है, साथ के साथ balance sheet बनाने को आएगा ये भी reconstruction हो, चाहे amalgamation हो, ये भी balance sheet बनाने को आएगा तो इसमें से जो आप सबसे toughest, एक बोल देंगा, tough chapter कौन सा है, तो वो बता दो तो मैं इसमें से tough chapter बोलूँगा, सभी में से amalgamation है हाँ, lendy अगर पूछते होगे कौन सा है, तो मैं बोलूँगा final account है तो देखो, एक होता है lendy और एक होता है tough, दोनों में फरक है lendy का मतलब आपको करने में समय लग रहा है, लेकिन आपको आ तो सब कुछ रहा है कि भीया कैसे करना है, नहीं करना सब कुछ पता चल रहा है, लेकिन tough के अंदर कि उसके अंदर यार language बड़ी tough होती है, करना मैं यह चाहता हूँ, लेकिन वो कई बार वो चीज़ होता ही नहीं, तो वो that is ML commission of company हमारा, ठीक है न, यह पूरा का पूरा हमारा scenario रहेगा, doubt वगरा कैसे solve होंगे आपके, simple से चीज़े है, doubt के लिए doubt के लिए, एक आपको number provide कर दिया जाएगा, आपको जो number provide किया जाएगा, कितने number दिया जाएगे, number one, एक आपको doubt का number दिया जाएगा, number two, एक आपको content, यानि जो आपके वीडियोज है, उस वीडियोज को कैसे manage करें, वो number दिया जाएगा, number three, आपको एक number दिया जाएगा, that is complaint, कोई issue आता है, तो उसके related, आपको number दे दिया जाएगा, ये तीन number रहेगा, exam time पर हम क्या करते हैं, doubt वाले number को बदल देते हैं, क्योंकि उस टाइम पर बहुत सारे डाउट होते हैं तो एक मैस्टव ना हो जाए तो आपको उसी पर डाउट पर फोकस करना है उसी नंबर पर भीजना है जब जब नोटिफिकेशन आपके चैट में हमेशा जो भी अनॉंस्मेंट होगा वो डाल दिया जाएगा जो चैट का ग्रुप बना हुआ है हमारे ऑफ्लीकेशन पर उस ग्रुप का कोई माईने नहीं है वो बच्चे आपस में कम्निकेट करते हैं कुछन भी सकते हो टक्रिव इसलिए बस क्शिक्राइब के नाम से जो जो की चैनल है नहीं बनाए ह 되게 इन बातों को छो छोटी चोटी बातों को ध्यान रखिएगा अभी मुझे फिलहाल के लिए जो हम कौन से चप्टर को स्टार्ट करेंगे जो next class से स्टार्ट करेंगे हम वही 12 वाले को basics बनाएंगे क्योंकि अगर ये वाली unit नहीं करेंगे तो इन में से कोई भी apart नहीं कर पाएंगे अब यहां पर करने के दो process हो सकते हैं या तो मैं इस unit को बाद में करूँ पहले मैं इस unit को निप्टा दू जब मैं इस unit को निप्टाऊंगा तो यहां थोड़ी से help मिल जाएगे तो अगले चाहिए इस unit में से अगर करेंगे तो हम कौन से topics को cover करने वाले सर यह दो ratio बाद में करेंगे या तो हम यह वाला start कर लेंगे ठीक है या फिर हम इसको चलेंगे तो यह पूरा sequence में ही चलना पड़ेगा ऐसा नहीं होगा कि तीन chapter इसके कर लिए चलो अब इस पे आजाओ फिर वो पूरा rhythm हो जाएगा यह सारे chapter एक दूसरे से connected है जो आपके exam में questions पूछे जाएंगे इन सभी chapter को mix करके एक questions बनाए जाएगा मतलब उसमें issue of shares भी होगा buyback भी होगा, debentures भी होगा कुछ ऐसे करके mix करके बना दिया जाएगा और या फिर A part, B part और C part में question दिया जाएगे उसके according रहेगा इस unit में से दो questions बनेंगे यानि और में एक और एक को दोनों में से एक करना है इस unit से भी दो questions बनेंगे इस unit से भी दो questions इस unit से भी दो questions इस unit से भी दो questions हर एक unit से उसके according questions बनाया जाएगा तो ये तो मैंने पूरा का पूरा आपको एक स्लेवर्स का एक ओवर्वीव दे दिया कि है क्या पढ़ना क्या है अभी मार्केट में भुक अविलेबल नहीं होगा शायर या आभी गया हूँ वो पता करना होगा फिलहाल के लिए मैं कोई भी चप्टर स्टार्ट करूँ हो तो आपको PDF फॉर्मेट में एफे के अंदर तो चलो चल गया कॉर्परेट अकाउंट के अंदर आपके सामने चैप्टर है मुझे बोलने की जुरत नहीं है ज्यादा कि इतना टाइम लगेगा ये रिवीजन नहीं होता कॉर्परेट अकाउंट के अंदर स्लेवर्स खतम हो जाए वही बहुत है हमारे अगर टाइम की बात करें तो हमारे टाइम का डेट शिट आ चुका है डेट शिट कब से आपका 18 मई से पेपर है ठीक है ना 18 मई से आपके पेपर होंगे तो देखो count करें हम clear days की तो 3 महिने है मई वाला महिना तो आपका paper ही है कभी internal आएगा तो कभी क्या आएगा तो कभी क्या आएगा उसी में बच्चों का समय निकल जाता है mainly clear cut आपको पढ़ने के लिए सिर्फ due कितने महिने दे रहा है 3 महिने अगर हम इन सभी chapter को हमारे पास total अगर देखा जाए तो 20 chapter माने और 20 chapter में हमारे 3 मेने में 90 divided by अगर हम 20 भी कर दे तो हमें एक chapter को पढ़ने के लिए खतम करने के लिए मातर 5 दिन मिल रहे है approximately 5 दिन मातर इस chapter को खतम करने के लिए 5 दिन और 5 दिन का मतलब है आपके 5 घंटे क्योंकि एक दिन में अगर मैं एक घंटे की class ले रहा हूँ तो 5 घंटे तो not possible आप 5 दिन में क्या आपका एक महिना तो share capital ले जाता है बाकी भी chapter बहुत बड़े बड़े है तो मुझे कुछ chapter आपको live कराना पड़ेगा देखो slave us खतम time पे हो जाए इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कुछ मैं ऐसा नहीं करना चाता कि यार ये वाला unit चल रहा है चल रहा है यार दो unit रह गया मैं पहले बोल के चलूँगा कि ये वाला unit डाल दिया है एक तो ये होगिया corporate एक होगिया company and compensation law वो पूरा का पूरा recorded बनाया हुआ है वैसा ही paper आता है कोई दिक्कत नहीं है एक HRM है HRM आपको self पढ़ना पड़ेगा फिलाल के लिए अगर कोई batch launch होता है तो उसके वारे में बता दिया जाएगा अभी किसी बच्चे का कोई doubt, कोई query हो तो आप पूछ सकते है क्योंकि मैं अगली class से chapter start करूँगा जो भी आपका majority होगा कि कोई भी एक chapter उठा लो sir या तो share capital उठा लेंगे या final account वैसे हम लेके चाटेंगे जैसा आप बताएंगे मिल्कों cbs में buyback of share भी है हाँ cbs में तो cbcs में buyback of shares अच्छा एक chapter भूली गया इसमें तो बच्चों ने याद दिलाया वह या एक chapter तो इसमें भूली गया buyback of share देख लो और शायद मैं एक आद इसमें भी भूल गया हूँ क्योंकि वह एक आद में सो जाता है तो यह भी है नो हो गया है देखो इसके इंदर तो है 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 लिए है है लिए है झाल झाल